साथियों, Aatmanirbhar Bharat Abhiyan आज देश के नौजवानों को, technocrats को, टेक एंटरप्राइज लीडर्स को अनेक नई अपॉर्चुनिटीज देने का भी एक अहम अभियान है। उनके जो आइडियाज हैं, इनोवेशंस हैं, वो उनको फ्रीली इंप्लीमेंट कर सके, स्केल कर सके, मार्केट कर सके, इसके लिए आज सर्वाधिक अनुकूल वातावरण बनाया गया है। आज भारत अपने युवाओं को ईज ऑफ डूइंग बिजनेस देने के लिए पूरी तरह प्रतिबद्ध है, ताकि ये युवा अपने इनोवेशन से करोड़ों देशवासियों के जीवन में परिवर्तन ला सके। देश आपको ईज ऑफ डूइंग बिजनेस देगा, बस आप एक काम कीजिए, आपकी महारत से, आपके अनुभव से, आपके टैलेंट से, आपके इनोवेशन से देश अगर आपको ईज ऑफ डूइंग बिजनेस देता है, सरकार व्यवस्थाएं देता है, तो आप इस देश के गरीब से गरीब नागरिक को ईज ऑफ लिविंग देने के लिए नए नए इनोवेशंस लेकर के आइए, नई नई चीजें लेकर के आइए। हाल में करीब करीब हर सेक्टर में जो बड़े रिफॉर्म्स किए गए हैं, उनके पीछे भी यही एक सोच है। पहली बार एग्रीकल्चर सेक्टर में इनोवेशन और नए स्टार्टअप्स के लिए अनगिनत संभावनाएं बनी हैं। पहली बार स्पेस सेक्टर में प्राइवेट इन्वेस्टमेंट के रास्ते खुले हैं। दो दिन पहले ही बीपीओ सेक्टर के ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के लिए भी एक बड़ा रिफॉर्म किया गया है। सरकार ने other services provider OSP guidelines को एकदम सिंप्लीफाई कर दिया है। करीब करीब सारे रिस्ट्रिक्शन हटा दिए हैं।
एक प्रकार से सरकार अब की मौजूदगी महसूस नहीं होगी। हर एक पर भरोसा किया गया है। इससे बीपीओ इंडस्ट्रीज के लिए कंप्लायंसेस का जो बर्डन रहता है, भांति भांति के बंधन रहते हैं, सब कुछ कम हो जाएगा। इसके अलावा बैंक गारंटी सहित दूसरी अनेक जरूरतों से भी बीपीओ इंडस्ट्री को मुक्त किया गया है। इतना ही नहीं, ऐसे प्रावधान जो टेक इंडस्ट्री को वर्क फ्रॉम होम या फिर वर्क फ्रॉम एनीवेयर जैसी सुविधाओं से जो कानून रोकते थे, उन कानूनों को भी हटा दिया गया है। ये देश के आईटी सेक्टर को ग्लोबली और कॉम्पिटिटिव बनाएगा और आप जैसे यंग टैलेंट को और ज्यादा मौके देगा। साथियों, आज देश में आपकी एक-एक जरूरतों को समझते हुए, भविष्य की आवश्यकताओं को समझते हुए एक के बाद एक निर्णय लिए जा रहे हैं। पुराने नियम बदले जा रहे हैं। और मेरी ये सोच है कि पिछली शताब्दी के नियम कानूनों से अगली शताब्दी का भविष्य तय नहीं हो सकता है। नई शताब्दी, नए संकल्प, नई शताब्दी, नए रीति रिवाज, नई शताब्दी, नए कानून। आज भारत उन देशों में है जहां कॉर्पोरेट टैक्स सबसे कम है। स्टार्टअप india इस अभियान के बाद से भारत में पचास हजार से भी ज्यादा स्टार्टअप शुरू हुए हैं। सरकार के प्रयासों का असर है कि पिछले पांच वर्षों में देश में पेटेंट की संख्या चार गुना हो गई है। ट्रेडमार्क रजिस्ट्रेशन में भी पांच गुना वृद्धि दर्ज की गई है। इसमें भी फिनटेक के साथ-साथ एग्रो, डिफेंस और मेडिकल सेक्टर से जुड़े स्टार्टअप्स अब तेजी से बढ़ रहे हैं। बीते वर्षों में बीस से ज्यादा यूनिकॉर्न्स भारतीयों ने भारत में बनाए हैं। जिस तरह देश प्रगति पथ पर बढ़ रहा है, मुझे विश्वास है कि आने वाले एक दो सालों में इनकी संख्या और बढ़ेगी और हो सकता है आज यहां से निकलने वाले जो आप जैसे नौजवान हैं वो उसमें एक नई ऊर्जा भर दें। साथियों, इंक्यूबेशन से लेकर फंडिंग तक आज स्टार्टअप्स को अनेक प्रकार की मदद की जा रही है। फंडिंग के लिए 10,000 करोड़ रुपए का फंड ऑफ फंड्स बनाया गया है। तीन साल के लिए tax exemption, self certification, easy exit जैसे अनेक सुविधाएं स्टार्टअप्स के लिए दी जा रही है। आज हम नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन के तहत एक लाख करोड़ रुपए से ज्यादा निवेश करने की तैयारी है। इससे पूरे देश में state of the art infrastructure का निर्माण होगा, जो वर्तमान और भविष्य दोनों की जरूरतों को पूरा करेगा।